हे दोस्तो वेलकम टू मैं न्यू व्लॉग और अभी सुबह के पांच बजे हैं और मैं अभी वैशाली बज़ित्य पर खड़ा हूं मेरेट के और मेरी ट्रेन है भी गाजियबाद से साथ बजे तो मैं उसी के लिए आया हूं तो अभी मैं बस लोगा यहां से क्योंकि आज मै मेरी ट्रेन मुझे रात के एक बजे उतार देगी तो मैं आपको दिखा देता हूं मेरी बस खड़ी है यहां पर दोस्तो आप देख सकते हैं यहां पर बस खड़ी है तो इसी में अभी हम जाएंगे तो आईए चल लिए अब चलते हैं बस के अंदर आ जोगा हूं बस हमारी चलने वाली है देख सकते हैं आप दोस्तों अभी सुबह के 6 बज़े हैं और मैं स्टेशन पर पहुंच गया हूं गाज्यावाद इस्टेशन का आप देख सकते हैं मेरे पीछे ट्रेन भी खड़ी है तो हमारी ट्रेन तो भी आई नहीं उसका टाइम साथ बचके दस मिनट करते हैं तो जब तक वह नहीं आती जब तक इंतजार करते हैं प्लैट्फों पर आप देख सकते हैं प्लैट्फों में प्लैट्फों में प्लैट्फों पर आ रही है तो आईए देखिए मेरे साथ की ट्रेन कैसे आ रही है हमारे हमारे दोस्तों आप सब देख सकते हैं कि हम आपको आती भी दिखाईगी मुझे दो हॉर्ण के वाज भी आगी ट्रेन की इसे अच काफी भीड निये देख रहा हूं में प्लेटफॉर्म खाली है वर्ना आम तौर पे तो यहां पे काफी भीड रहती है आप देख सकते हैं दोलों दोलों का लिए भी और वो हमारी सामने स ट्रेन के आने के रुकने के बाद इसमें चड़ा जाएगा इसमें दिखाऊंगा आपको मेरी कौन से सीट है इस तो आप सब देख सकते हैं दीरे दीरे वह हमारे करीब आ रही है ट्रेन ने होरन दे के भी बता दिया कि जो प्लैटफॉर्म के करीब है वो दूर हुट जाए कि यह आई हमारी काल का एक्सप्रेस कर दोस्तों अब इसके रुखने के बाद इसके अंदर चलेंगे हमारा कोच है सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दोस्तों अब ट्रेन रुक चुकी है अब चलते हैं ट्रेन के अंदर मैं आपको दिखा दो मेरी बर्थ कोन सी है कर दोस्तों हमारा एक दिन का सफ़र शुरू हो चुका है आप देख सकते हैं ट्रेन चल रही है मैं दोनों दब दिखा देता हूं आपको 24 गंटे लगेंगे मुझे ये रात में देड़ बच उतारेगी और मैं अपने गाओ कल सुबह आठ या नौवे तक पहुंचूंगा बड़ा ही बोरिंग सफर होने वाला है इस ट्रेन के अंदर क्योंकि कोई है नहीं साथ में बात करने के लिए मोबाइल से ही काम चलाना पड़ेगा कि दोस्तों ट्रेन में बैठे बैठे दाइगंटे हो चुके हैं और काफी बोर्य तोड़ी है अभी फिलाल ट्रेन अलिगाड जंक्शन पहुंची है अब दिख सकते हैं मेरे साथ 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 स्टेशन भी दिखाई देगा आपको चलता हो क्योंकि ट्रेन चल रही है भी रु कि कि अथा जुकशन पहुच करें northwest ट्रेन हमारी अभी तुंडला जंक्शन पहुच चुकी है अब दिखा देता हूं तो टुंडला जंक्शन कहां लिखावा है अब सब देख सकते हैं कि यह यह फिन्य मीर्ड हो दोस्तों ढह Test कानपूर सेंट्रल पर आज चुगा हूँ आप मेरे पीछे देख सकते हैं प्लैट्फॉम चल रहा है और इदर हमारी ट्रेन खड़ी है इस तरफ से तो यहां पर ट्रेन कम के कम तरफ दिखा देता हूं दोस्तों कानपूर सेंट्रल पर हमें कम से 20 मिनट हो गया है खड़े खड़े पर अभी तक हमारी ट्रेन चली नहीं है अभी हम अपने टाइम पास कर रहा हूं प्लैट्फॉर्म पर घूम घूम के आप देख सकते हैं चारों तरफ भीड है और काफी एच्छे प्लैट्फॉम बना रखे हैं यहां पर जैसे न्यू डैली में है वैसा ही यह सेम यहां पर भी यह आपको मैं जूम करके दिखाता हूं यह कानपूर सेंट्र लिखा हुआ हूआ हुआ हुआ है दोस्तों सामके साड़े पांच बच चुके हैं और मैं अभी प्रियाग राज जंक्शन पे घ चुक्त बचए हुआ है यहां इसलिक यहां है रहे हूँ सब्ब्सक्राइब करें चलाई हूँ हुआ है और मीड़ेश्या कंपके दिखाुंगर्ट देरह पीड़ेया है यह आप देख सकते हैं ट्रेन हमारी अभी यह यहां पे कम से कम 10 से 15 मिनेट खड़ी रहेगी उसके बाद ही चलेगी तो इसलिए मैं थोड़ा नीचे आया था टेल ने ट्रेन में बैठा बैठा बोर हो गया और प्लैट्फॉम पे काफी भीड है कि आपको वाज भी आ रहे होगी और आपको इंजिन का शोर भी आ रहा होगा कि यह देखिए चलिए अब चलते हैं ट्रेन के अंदर दोसको हमारा डबा आने वाला एस्टेन हम एस्टेन में पैठेंगे जाके यह हमारा डबा आ गया एस्टेन आप देख सकते हैं एस्टेन लिखावा है यहाँ पे और मैं इसी के अंदर ही जाने वाला हूँ दोस्तों हमाही ट्रेन प्याग राज इस्टेशन से निकल चुकी है आप देख सकते हैं चल रही है दीरे दीरे और लोग जल्दी जल्दी से चड़ रहे हैं ट्रेन में ताकि छूट ना जाए इनकी ट्रेन यह निकलती भी जा रही है थोड़ी टेज होगी और सामने मालगाणी जा रही है यह दीरे दीरे प्याग राज का बोट भी पास में आ रहा है दीरे दीरे ट्रेन आगे की तरफ जा रही है सारे लोग तो ट्रेन में चड़ चुक है एक समोसे वाला अपने समोसे भी बेकर आया और यह आप देख सकते हैं प्रियाग राज का बोट दिखाई दे रहा है यह सामने दोस्तों साम के साड़े 6 बच चुक है और हमारी ट्रेन आपको ट्रेन के आवाज आ रही होगी हमारी ट्रेन मिर्जापूर जंचंग पहुच चुकी है और मैं भी मिर्जापूर के प्लैटफोर्म पर ही हूँ आपने सीरीज भी देखियोगी मिर्जापूर यह वही मिर्जापूर है यह देखे मिर्जापूर का बूर लगावा है और हमारी ट्रेन भी चलने वाली है तो देख सकते हैं आप बोर्ड भी लगावाँ पंडित बीन दियालो पास जाएगा और इस तरह हमारी ट्रेन कड़ी है यह भी देख सकते हैं आप और यहाला प्लेट्फोर्म खा ली है इस प्लेट्फोर्म पे भी एक ट्रेन आने वाली है वो पुरी जाएगी तो चलिए चलते हैं वापिस अपने डिब्बे में कर दोस्तों रात के साड़े बारा बज़रे और 15-20 मिर्ट में मेरा इस्टेशन आने वाला है जहां पर हमें उतरना है कोडरमा जंक्शन तो अभी पंदा मिर्ट बेट करना पड़ेगा मैं गेट का चुगा हूं आपको पीछे बैक्राउंड को दिखाई दे रहा हूं जैसे इ दोस्तों रात के एक बज़रे हैं और हमारी ट्रेन ने हमें उतार दिया है और यह चोड़के में जा रही है आप देख सकते हैं सामने सामने जा रही है और मैं को ड्रमा जंक्शन पर आ चुगा हूं अभी तो रात में तो कोई बस मिलेगी नहीं मुझे भी हां से कम से करीब 10-70 km और आगे जाना है तो सुबह 5-6 वजे के करीब हमारी बस मिलेगी उस बस को लेंगे फिर बस चलते हैं अपने गाउं अब दिखा रहा हूं कि अब मेरे आगे के ट्रेन चल रही है आप देख सकते हैं यह अपनी ट्रेन जा रही है दीरे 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 छोड़ते है और यह बोर्ड लगा हूँ है सामने कोटरमा जिंक्शन का है कि देखो वैसे इसने करेक्ट टाइम पर उतार दिया है टाइम से भी पहले उतार दिया है पंदा मिनट मैं तो सोच रहा था लेट हो जाएगी पर लेट हो नहीं हुई नहीं है इसने कवर कर लिया टाइम और यह आप देख सकते हैं बोर्ड लगा हूँ है यहाँ पर और दिरे दिरे ट्रेन भी आगे बढ़ती जा रही है पीछे के डबे दिखाई दे रहे है यह देख सकते हैं प्लैट्फॉर्म भी दिखा देता हूँ प्लैट्फॉर्म बड़ा बढ़ी है बना रखा है यहां का भी अब दो से तीन घंटे यहीं सोया जाएगा फिर उसके बाद बाहर जाएंगे बस देखेंगे कहां से मिल रही है फिर बस लेके चलेंगे अपने गाओं कि एक ट्रेन भी काफी लंबी थी हमारी कि अ कि अ कि चलिए दोस्तों इस ट्रेन को भाइवाई बोलते हैं और चलते हैं अपने अगले सफर की तरफ कि दोस्तों सुबह के साड़े पांच बच चुके और मैंने बस ले लिए अपने गाओं के लिए आप देख सकते हैं मेरे पीछे बस है और मुझे पता लगाएगी यहां पर लॉक्डाउन लगा पाया तो किराया मुझे डबल लिया जा रहा है वैसे 70 रुपे किराया लग अज मुझे 150 रुपे किराया देना पड़ रहा है लॉक्डाउन के वैसे कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दूए अराऊ, कि दूए साफगे कि दो जूए यमके कि दूए प्रेट कि दौना प्रेटा कि दो जूए तब भूए साफ़ जए नहां दो रहला है प्रोड़ के लिगा कर दो कि अचाया है कर दो घ्रपैना को आपके कर दो नाद है हुआ झाल दोस्तों फाइनली मुझे बसने उतार दिया है और मैं अपने गाउं पहुंचने वाला हूं कुछी देर में क्योंकि मेरे मामा आ रहा है मुझे लेने तो मैं सीधे पहले अपनी नानी के घर जा रहा हूं वहाँ पर फ्रेश होंगा दो रात से नीद नी है यह सोंगा उसके बाद कुछ करूँगा उसके बाद कुछ काना वाना खाएंगे क्योंकि नीद भी आ रही है मुझे बहुत तेज और मैं आपको बता दूगी यहाँ पर पिछले एक महीने से बारिश हो रही है सुबह साम क्याँ विद्वाफे हो छो चलिए तो आज के लिंए इतना कि फिर मैं मिलता हूं आप से ने्स वीड कि प्रिए और मैं नेक्स वीडियो में आपको दिखाऊंगगा अपनी नानि से मिलाूँ मौण वहां के खेत दिखाऊंगा वा दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर मिल आपसे नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल